नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें। श्री सनकादि कहते हैं, नारद जी, इस प्रकार तुम्हें यह सप्ताह श्रवण की सारी विधि सुना दी। अब और क्या सुनना चाहते हो? श्रीमद् भागवत से ही भोग और मोक्ष दोनों हाथ लगते हैं। श्रीमद् भागवत नामक एक कल्प वृक्ष है, जिसका अंकुर बहुत ही उज्जवल है। सत्स्वरूप परमात्मा से इस वृक्ष का उद्गम हुआ है। यह बारह स्कंदों अर्थात मोटी डालियों से सुशोभित है। भक्ति ही इसका थालहा है। 332 अध्याय ही इसकी सुंदर शाखाएं हैं और 18,000 श्लोक ही इसके पत्ते हैं। यह संपूर्ण अभिष्ट फलों को देने वाला है। इस प्रकार यह भक्ति स्वरूपा दिव्य वृक्ष अत्यंत सुलभ होने पर भी अपनी अनुपम महत्ता के कारण सर्वोपरि विराजमान है। सूत जी कहते हैं, ऐसा कहकर सनकादि महात्माओं ने परम पवित्र श्रीमद् भागवत की कथा वांचनी आरंभ की, जो सब पापों को हरने वाली तथा भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली है। उस समय समस्त प्राणी अपने मन को काबू में रखकर सात दिनों तक वह कथा सुनते रहे। तत्पश्चात सबने विधि पूर्वक भगवान पुरुषोत्तम की स्तुति की। कथा के अंत में ज्ञान, वैराग्य और भक्ति की पूर्ण रूप से पुष्टि की। उन्हें उत्तम तरुण अवस्था प्राप्त हुई, जो समस्त प्राणियों का मन हर लेने वाली थी। नारद जी भी अपना मनोरथ सिद्ध हो जाने से कृतार्थ हो गए। उनके सारे शरीर में रोमांच हो आया और वे परमानंद में निमग्न हो गए। इस प्रकार कथा सुनकर भगवान के प्रिय भक्त नारद जी हाथ जोड़कर प्रेमपूर्ण गदगद वाणी में सनकादि महात्माओं से बोले, तपोधनो, आज मैं धन्य हो गया। आप दयालु महात्माओं ने मुझ पर बड़ा अनुग्रह किया। सप्ताह यज्ञ में श्रीमद् भागवत का श्रवण करने से आज मुझे भगवान श्रीहरि समीप में ही मिल गए। मैं तो सब धर्मों की अपेक्षा श्रीमद् भागवत श्रवण को ही श्रेष्ठ मानता हूँ, क्योंकि उसके सुनने से वैकुंठवासी भगवान श्री कृष्ण की प्राप्ति होती है।
सूत जी कहते हैं, वैष्णवों में श्रेष्ठ श्री नारद जी जब इस प्रकार कह रहे थे, उसी समय सोलह वर्ष की अवस्था वाले व्यासपुत्र योगेश्वर श्री शुकदेव जी मुनि वहां घूमते हुए आ गए। वे ऐसे जान पड़ते थे मानो ज्ञान रूपी महासागर से निकले हुए चंद्रमा हूं। वे ठीक कथा समाप्त होने पर वहां पहुंचे थे। आत्मलाभ से परिपूर्ण श्री शुकदेव जी उस समय बड़े प्रेम से धीरे धीरे श्रीमद् भागवत का पाठ कर रहे थे। उन परम तेजस्वी मुनि को आया देख सारे सभासद तुरंत ही उठकर खड़े हो गए और उन्हें बैठने के लिए एक ऊंचा आसन दिया। फिर देवर्षि नारद जी ने बड़ी प्रसन्नता के साथ उनका पूजन किया। तब वे सुखपूर्वक आसन पर विराजमान हो गए। तो मेरी उत्तम वाणी सुनो, ऐसा कहते हुए बोले, भगवत कथा के रसिक भावुक भक्तजन, यह श्रीमद् भागवत वेद रूप कल्पवृक्ष का पका हुआ चूकर गिरा हुआ फल है, जो परमानंदमय अमृत रस से भरा है। यह श्री शुकदेव रूप तोते के मुख से इस पृथ्वी पर प्राप्त हुआ है। जब तक यह जीवन रहे, जब तक संसार का प्रलय न हो जाए, तब तक आप लोग इस दिव्य रस का नित्य निरंतर बारंबार पान करते रहे। महामुनि श्री व्यास जी के द्वारा रचित इस श्रीमद् भागवत में परम उत्तम निष्काम धर्म का प्रतिपादन किया गया है तथा जिनके हृदय में ईर्ष्या द्वेष का अभाव है, उन साधु पुरुषों के जानने योग्य उस कल्याणप्रद परमार्थ तत्व का निरूपण किया गया है, जो आध्यात्मिक आदि तीनों तापों का समूल नाश करने वाला है। इस श्रीमद् भागवत की शरण लेने वाले पुरुष को दूसरे साधनों की क्या आवश्यकता है? जो बुद्धिमान एवं पुण्यात्मा पुरुष इस पुराण को श्रवण करने की इच्छा करते हैं, उनके हृदय में स्वयं भगवान ही तत्काल प्रकट होकर सदा के लिए स्थिर हो जाते हैं। श्रीमद् भागवत समस्त पुराणों का तिलक और वैष्णव पुरुषों की प्रिय वस्तु है। इसमें परमहंस महात्मा को प्राप्त होने योग्य परम उत्तम विशुद्ध अद्वैत ज्ञान का वर्णन किया गया है तथा ज्ञान, वैराग्य और भक्ति के सहित नैष्कर्म्य धर्म अर्थात निवृत्ति मार्ग को प्रकाशित किया गया है।
जो मनुष्य भक्तिपूर्वक इसके श्रवण, पठन और मनन में संलग्न रहता है, वह संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। यह रस स्वर्गलोक, सत्यलोक, कैलाश तथा वैकुंठ में भी नहीं है। अतः सौभाग्यशाली पुरुषों, तुम इसका निरंतर पान करते रहो। कभी किसी प्रकार भी इसको छोड़ो मत। छोड़ो मत। शौनक जी, व्यासपुत्र श्री शुकदेव जी इस प्रकार कह ही रहे थे कि वहां बीच सभा में प्रहलाद, बलि, उद्धव और अर्जुन आदि पार्षदों के सहित साक्षात श्रीहरि प्रकट हो गए। देवऋषि नारद ने भगवान और उनके भक्तों का पूजन किया। भगवान को प्रसन्न देखकर नारद जी ने उन्हें एक श्रेष्ठ आसन पर बिठा दिया। सब लोग मिलकर उनके सामने कीर्तन करने लगे। उस कीर्तन को देखने के लिए पार्वती सहित महादेव जी और Brahma जी भी वहां आ गए। प्रहलाद जी चंचल गति से थिरकते हुए करताल बजाने लगे। उद्धव ने मंजीरे ले लिए। देवऋषि नारद जी ने वीणा की तान छेड़ दी। स्वर में कुशल होने के कारण अर्जुन राग अलापने लगे। इंद्र ने मृदंग बजाना आरंभ किया। महात्मा सनक, सनंदन आदि कीर्तन के बीच में जय जयकार करने लगे और इन सबके आगे व्यासपुत्र शुकदेव जी रस की अभिव्यक्ति करते हुए भाव बताने लगे। उस कीर्तन मंडली के बीच परम तेजस्वी ज्ञान, भक्ति और वैराग्य नटों के समान नृत्य कर रहे थे। यह अलौकिक कीर्तन देखकर भगवान बहुत प्रसन्न हुए और बोले, भक्तजन, मैं तुम्हारी इस कथा और कीर्तन से बहुत प्रसन्न हूँ। अतः तुम लोग मुझसे वर मांगो। भगवान का यह वचन सुनकर सब लोगों को बड़ी प्रसन्नता हुई। उनका हृदय भगवत प्रेम से सरोवर हो गया। वे श्रीहरि से कहने लगे, भगवान, हमारी इच्छा है कि जहां कहीं भी श्रीमद् भागवत की सप्ताह कथा हो, वहां इन समस्त पार्षदों के साथ यत्न पूर्वक पधारें। हम लोगों का यह मनोरथ अवश्य पूर्ण होना चाहिए। तब भगवान तथास्तु कहकर वहां से अंतर्धान हो गए। तत्पश्चात नारद जी ने भगवान तथा उनके भक्तों के चरणों को लक्ष्य करके मस्तक झुकाया और शुकदेव आदि तपस्वियों को भी प्रणाम किया। इस प्रकार कथा अमृत का पान करके सब लोगों को बड़ी प्रसन्नता हुई और उन सब का मोह नष्ट हो गया। फिर वे सब लोग अपने अपने स्थान को चले गए।
उस समय श्री शुकदेव जी ने ज्ञान, वैराग्य सहित भक्ति को श्रीमद् भागवत शास्त्र में स्थापित कर दिया। इसी से श्रीमद् भागवत का सेवन करने पर भगवान विष्णु वैष्णवों के हृदय में विराजमान हो जाते हैं। जो लोग दरिद्रता अर्थात तरह तरह के अभाव और दुख रूप ज्वर से दग्ध हो रहे हैं, जिनको माया पिशाची ने अपने पैरों से कुचल डाला है तथा जो संसार समुद्र में पड़े हुए हैं, उनका कल्याण करने के लिए श्रीमद् भागवत शास्त्र निरंतर गर्जना कर रहा है। शौनक जी ने कहा, सूत जी, शुकदेव जी ने राजा परीक्षित को, गोकर्ण जी ने धुंधुकारी को तथा सनकादि ने देवऋषि नारद को किस किस समय श्री भागवत की कथा सुनाई? सूत जी ने कहा, भगवान श्री कृष्ण के परमधाम पधारने के पश्चात जब कलयुग को आए तीस वर्ष हो गए, उस समय भादों के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को श्री शुकदेव जी ने कथा आरंभ की। राजा परीक्षित के कथा सुनने के पश्चात कलयुग के 200 वर्ष बीत जाने पर शुद्ध आषाढ़ मास की शुक्ला नवमी को गोकर्ण जी ने कथा सुनाई थी। उसके बाद जब कलयुग के 306 वर्ष व्यतीत हो गए, तब कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को सनकादि कथा आरंभ कर रहे थे। पाप रहित शौनक जी, आपने जो कुछ पूछा था वह सब मैंने बता दिया। इस कलयुग में श्रीमद् भागवत की कथा संसार रूपी रोग का नाश करने वाली है। संतजन, आप लोग श्रद्धा पूर्वक इस कथा अमृत का पान करें। यह भगवान श्री कृष्ण को परम प्रिय, समस्त पापों का नाश करने वाला, मुक्ति का एकमात्र कारण तथा भक्ति को बढ़ाने वाला है। इसको छोड़कर लोक में अन्य कल्याणकारी साधनों के विचार करने की क्या आवश्यकता है? अपने सेवक को पाश हाथ में लिए देख यमराज उसके कान में कहते हैं, देखो, जो लोग भगवान की कथा वार्ता में व्यस्त हों उनसे दूर ही रहना। मैं दूसरे ही लोगों को दंड देने में समर्थ हूं, वैष्णवों को नहीं। इस असार संसार में विषय रूपी विष के सेवन से व्याकुलचित हुए मनुष्य यदि कल्याण चाहते हो तो आधे क्षण के लिए भी श्रीमद् भागवत कथा रूपी अनुपम सुधा का पान करो। अरे भाई, घृणित चर्चा से भरे हुए कुमार्ग पर क्यों व्यर्थ भटक रहे हो? इस कथा के कान में पड़ते ही मुक्ति हो जाती है। मेरे इस कथन में राजा परीक्षित प्रमाण है।
श्री शुकदेव जी ने प्रेम रस के प्रवाह में स्थित होकर यह कथा कही है। जो इसे अपने कंठ से लगाता है, वह वैकुंठ का स्वामी बन जाता है। शौनक जी, मैंने समस्त शास्त्र समुदाय का मंथन करके इस समय आपको यह परम गुह्य रहस्य सुनाया। यह समस्त सिद्धांतों द्वारा प्रमाणित है। संसार में श्रीमद् भागवत की कथा से अधिक पवित्र और कोई वस्तु नहीं। अतः आप लोग परमानंद की प्राप्ति के लिए द्वादश स्कंद रूप इस सारमय कथामृत का किंचित किंचित पान करते रहिए। जो मनुष्य नियम पूर्वक इस कथा को भक्ति भाव से सुनता है और जो विशुद्ध वैष्णव पुरुषों के आगे इसे सुनाता है, वे दोनों ही उत्तम विधि का पालन करने के कारण इसका यथार्थ फल प्राप्त कर लेते हैं। उनके लिए संसार में कुछ भी असाध्य नहीं है। यमुना तटवर्ती इंद्रप्रस्थ नामक तीर्थ की महात्म्य कथा। ऋषियों ने पूछा, सूत जी, अब आप यमुना के महात्म्य का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। साथ ही यह बात भी बताइए, किसने किसके प्रति इस महात्म्य का उपदेश किया था? सूत जी ने कहा, एक समय की बात है। पांडुनंदन युधिष्ठिर सौभरी मुनि से कल्याणमय ज्ञान सुनने के लिए उनके स्थान पर गए और उन्हें नमस्कार करके इस प्रकार पूछने लगे। ब्राह्मण, सूर्यकन्या यमुना जी के तट पर जितने तीर्थ हैं, उनमें ऐसा कल्याणमय तीर्थ कौन है जो भगवान की जन्मभूमि मथुरा से भी बड़ा है? सौभरी बोले, एक समय मुनिश्रेष्ठ नारद और पर्वत आकाश मार्ग से जा रहे थे। जाते जाते उनकी दृष्टि परम मनोहर खांडव वन पर पड़ी। वे दोनों मुनि आकाश से वहाँ उतर पड़े और यमुना जी के उत्तम तट पर बैठकर विश्राम करने लगे। क्षण भर विश्राम करने के बाद उन्होंने स्नान करने के लिए जल में प्रवेश किया। इसी समय उशीनर देश के राजा शिबी ने जो उस वन में शिकार खेलने आए थे, उन दोनों मुनियों को देखा। तब वे उनके निकलने की प्रतीक्षा करते हुए नदी के तट पर बैठ गए। नारद और पर्वत मुनि जब विधि पूर्वक स्नान करके वस्त्र पहन चुके, तब राजा शिबी ने उनके चरणों में मस्तक रखकर प्रणाम किया। फिर तो वे मुनि भी राजा के साथ ही तट पर विराजमान हो गए। वहाँ सुवर्ण के हज़ारों यूप दिखाई दे रहे थे। अभिमान रहित राजा शिबी ने उन यूपों पर दृष्टि डालकर देवऋषि नारद और पर्वत से पूछा, मुनिवरों, ये यज्ञ यूप किनके हैं? किस देवता अथवा मनुष्य ने यहाँ यज्ञ किया है? काशी आदि तीर्थों को छोड़कर किस पुरुष ने यहाँ यज्ञ किया है? अन्य तीर्थों से यहाँ क्या विशेषता है? इसमें कौन सा विज्ञान का भंडार भरा है? यह बताने की कृपा कीजिए। नारद जी ने कहा, राजन पूर्व काल में हिरण्यकश्यपु ने जब देवताओं को जीतकर तीनों लोकों का राज्य प्राप्त कर लिया तो उसे बड़ा घमंड हो गया। उसके पुत्र प्रहलाद जी भगवान विष्णु के अनन्य भक्त थे, किंतु वह पापात्मा उनसे सदा द्वेष रखता था। भक्त से द्रोह करने के कारण उसे दंड देने के लिए भगवान विष्णु ने नृसिंह रूप धारण किया और उसका वध करके स्वर्ग का राज्य इंद्र को समर्पित कर दिया। अपना स्थान पाकर इंद्र ने गुरु बृहस्पति के चरणों में मस्तक झुकाकर प्रणाम किया और भगवान नारायण के गुणों का स्मरण करते हुए कहा, गुरुदेव, समस्त जगत का पालन करने वाले नृसिंह रूपधारी श्रीहरि ने मुझे पुनः देवताओं का राज्य प्रदान किया है। अतः मैं यज्ञ द्वारा उनका पूजन करना चाहता हूँ। इसके लिए आप मुझे पवित्र स्थान बताइए और योग्य ब्राह्मणों का परिचय दीजिए। आप हम लोगों के हितकारी हैं, अतः इस कार्य में विलंब नहीं करना चाहिए। बृहस्पति जी ने कहा, देवराज, तुम्हारा खांडव वन परम पवित्र और रमणीय स्थान है। वहां त्रिभुवन को पवित्र करने वाली पुण्यमय यमुना नदी है। यदि तुम आत्मीय जनों का कल्याण चाहते हो तो उसी के तट पर चलकर नाना प्रकार के यज्ञों द्वारा भगवान केशव की आराधना करो। गुरु बृहस्पति के वचन सुनकर देवराज इंद्र तुरंत गुरु देवता तथा यज्ञ सामग्री के साथ खांडव वन में आए। फिर गुरु की आज्ञा से ब्रह्मकुमार वशिष्ठ आदि सप्तऋषियों तथा अन्य ब्राह्मणों का वर्ण करके इंद्र ने जगतपति भगवान विष्णु का यजन किया। इससे प्रसन्न होकर भगवान विष्णु Brahma और महादेव जी के साथ इंद्र के यज्ञ में पधारे। सरल हृदय इंद्र तीनों देवताओं को उपस्थित देख तुरंत आसन से उठकर खड़े हो गए और मुनियों के साथ उनके चरणों में प्रणाम किया। फिर वाहनों से उतरकर वे तीनों देवता सोने के सिंहासनों पर विराजमान हुए। उस समय वेदियों पर प्रज्वलित त्रिविध अग्नियों की भांति उन तीनों की शोभा हो रही थी। श्वेत और लाल वर्ण वाले शंकर एवं Brahma जी के बीच में बैठे हुए पीताम्बरधारी श्याम सुंदर भगवान विष्णु ऐसे जान पड़ते थे मानो दो पर्वत शिखरों के बीच बिजली सहित मेघ दिखाई दे रहे हों। इंद्र ने उन तीनों के चरण धोकर उस जल को अपने मस्तक पर चढ़ाया। बड़ी प्रसन्नता के साथ सुंदर वाणी में इस प्रकार स्तुति करना आरंभ किया। इंद्र बोले, देव, आज मेरे द्वारा आरंभ किया हुआ यह यज्ञ सफल हो गया, क्योंकि योगियों को भी जिनका दर्शन मिलना अत्यंत कठिन है, वे ही आप तीनों देवता स्वतः मुझे दर्शन देने पधारे हैं। Vishnu, यद्यपि आप एक ही हैं, तो भी सत्व आदि गुणों का आश्रय लेकर आपने अपने तीन स्वरूप बना लिए हैं। इन तीनों ही रूपों का तीनों वेदों में वर्णन है, अथवा ये तीनों रूप तीन वेद स्वरूप ही हैं। जैसे स्फटिक मणि स्वतः उज्जवल है, किंतु भांति भांति के रंगों के संपर्क में आकर विविध रंग का जान पड़ता है, इसी प्रकार आप एक होने पर भी उपाधि भेद से अनेकवत प्रतीत होते हैं। आपका यह नानात्व स्फटिक मणि के रंगों की भांति मिथ्या ही है। प्रभो, जैसे लकड़ियों में छिपी हुई आग रगड़े बिना प्रकट नहीं होती, उसी प्रकार संपूर्ण भूतों के हृदय में छिपे हुए आप परमात्मा भक्ति से ही प्रत्यक्ष प्रकट होकर दर्शन देते हैं। आप सब प्राणियों का उपकार करने वाले हैं। आप में एक की भी भक्ति हो तो अनेकों को सुख होता है। प्रहलाद जी की की हुई भक्ति के द्वारा आज संपूर्ण देवता सुखी हो गए। देव, हम सभी देवता विषय भोगों में ही फंसे हैं। हमारे मन पर आपकी माया का पर्दा पड़ा है, अतः हम आपके स्वरूप को जान नहीं पाते। उसका यथावत ज्ञान तो उन्हीं को होता है जो आपके चरणों के सेवक हैं। Brahma और महादेव जी, आप दोनों भी इस जगत के गुरु हैं। यह गुरुत्व भगवान Vishnu का ही है, इसलिए आप लोग इनसे पृथक नहीं हैं। वाणी से जो कुछ भी कहा जाता है और मन से जो कुछ सोचा जाता है, वह सब भगवान Vishnu की माया ही है। जो कुछ देखने में आ रहा है वह सारा प्रपंच ही मिथ्या है। ऐसा विचार करके जो मनुष्य भगवान Vishnu के चरणों का भजन करते हैं, वे संसार सागर से तर जाते हैं। महादेव जी, इन चरणों की महिमा कहाँ तक वर्णन की जा सकती है, जिनका जल आप भी अपने मस्तक पर धारण करते हैं। Brahma जी, मैं तो यही चाहता हूँ कि जिनकी दृष्टि पढ़ने मात्र से विकार को प्राप्त होकर प्रकृति महत्व आदि समस्त जगत की सृष्टि करती है, उन्हीं भगवान Vishnu के चरण कमलों में मेरा जन्म जन्म का दृढ़ अनुराग बना रहे। भगवान नृसिंह आपके समान दयालु प्रभु दूसरा कोई नहीं है, क्योंकि जो आपसे शत्रु भाव रखते हैं उनके लिए भी आप सुख का ही विस्तार करते हैं। जो लोग ऐसा कहते हैं कि आप अपने भक्तों का दुख दूर करने के लिए ही दयालु हैं, यह उनकी अज्ञानता है।
राजन, इस प्रकार भगवान केशव की स्तुति करके देवराज इंद्र ने उनके चरणों में प्रणाम किया तथा उनका वचन सुनने के लिए वे दत्तचित होकर खड़े हो गए। तब यज्ञ सभा में आए हुए मुनि इंद्र द्वारा की हुई रमापति भगवान विष्णु की यह स्तुति सुनकर भगवत भक्ति की प्रशंसा करते हुए उन्हें साधुवाद देने लगे। नारद जी कहते हैं, मुनियों द्वारा त्रिलोकी से अतीत नित्य धाम की प्राप्ति कराने वाली तथा सबके सेवन करने योग्य अपनी भक्ति का समर्थन सुनकर संपूर्ण जगत के गुरु भगवान श्रीहरि उस समाज के भीतर इंद्र से मधुर वाणी में बोले, देवराज, ये मुनि परम ज्ञानी है। अतः यदि ये मेरी भक्ति को गौरव देते हैं और उसका सत्कार करते हैं तो यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि ये तीनों लोकों में निवास करने वाले प्राणियों को उपदेश देने वाले हैं। ये ही सदा नष्ट हुए वैदिक मार्ग को पुनः स्थापित करते हैं। यद्यपि तुम स्वर्ग के भोगों में आसक्त थे, तथापि जो भक्तिपूर्वक मेरी शरण में आ गए, इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जैसे महात्मा तुम्हारे गुरु हैं। सुरश्रेष्ठ, तुम बहुत सी दक्षिणा वाले यज्ञों से मेरा यजन करो, किंतु मन में कोई कामना न रखो। इससे तुम तुरंत ही मेरे समीपवर्ती पद परम धाम को प्राप्त होगे। तुम प्रत्येक यज्ञ में रत्नों के अनेक प्रस्थ अर्थात ढेर दान करो। फिर इसी नाम से यह स्थान इंद्रप्रस्थ कहलाएगा। महादेव जी, आप यहीं काशी और शिव कांची की स्थापना कीजिए और पार्वती जी के साथ सदा इस तीर्थ में निवास कीजिए। बृहस्पति जी, आप भी यहाँ निगमोद्धक तीर्थ की स्थापना कीजिए। यहाँ स्नान करने से पूर्व जन्म की स्मृति और परमात्मा का ज्ञान प्राप्त हो। मैं भी यहाँ परम मनोहर द्वारकापुरी, अयोध्यापुरी, मधुवन और बद्रिका आश्रम की स्थापना करता हूँ तथा सदा यहाँ उपस्थित रहूँगा। इंद्र, हरिद्वार और पुष्कर नामक जो दो श्रेष्ठ तीर्थ हैं, उनको भी मैं तुम्हारे हित की कामना से यहाँ स्थापित करता हूँ। नैमिषारण्य, कालांजरगिरी तथा सरस्वती के तट पर भी जितने तीर्थ हैं, उन सब की मैं यहाँ स्थापना करता हूँ।
नारद जी कहते हैं, राजा शिबी, श्रीहरि के यह कल्याणमय वचन सुनकर सबने वैसा ही किया। अब यह स्थान संपूर्ण तीर्थों का स्वरूप बन गया। अतः देवराज इंद्र ने सुवर्ण के यूपों से सुशोभित अनेकों यज्ञों द्वारा पुनः भगवान लक्ष्मीपति का यजन किया और भगवान के सामने ही ब्राह्मणों को रत्नों के कितने ही प्रस्थ दान दिए। दान देते समय उन्होंने केवल यही उद्देश्य रखा कि मुझ पर सर्वात्मा नारायण संतुष्ट हूँ। तभी से यह तीर्थ इंद्रप्रस्थ कहलाता है। इंद्र ने यहाँ सुवर्ण यूपों से सुशोभित यज्ञों का विधिपूर्वक अनुष्ठान पूर्ण किया और भगवान विष्णु आदि देवताओं की पूजा करके उन्हें विदा किया। फिर Brahma जी के पुत्र वशिष्ठ आदि ऋत्वजों को धन आदि के द्वारा संतुष्ट करके बृहस्पति को आगे करके इंद्र स्वर्गलोक को चले गए। राजन, वहां भगवान की भक्ति से युक्त हो इंद्र ने राज्य किया और पुण्य क्षीण होने पर पुनः हस्तिनापुर में जन्म लिया। वहां शिव शर्मा नामक एक ब्राह्मण थे, जो वेद वेदांगों के पारंगत विद्वान थे। उनकी पत्नी का नाम गुणवती था। भगवान विष्णु के सेवक देवराज इंद्र उसी के गर्भ से उत्पन्न हुए। शिव शर्मा ने ज्योतिषियों को बुलवाया। ज्योतिषी लगन देखकर उसका फल बतलाने लगे। शिव शर्मा जी, आपका यह बालक भगवान विष्णु का प्रिय भक्त होगा तथा आपके कुल का उद्धार करेगा। ज्योतिषियों का यह शांतिदायक वचन सुनकर शिव शर्मा ने अपने पुत्र का नाम विष्णु शर्मा रखा और उन्हें धन देकर विदा किया। शिव शर्मा बड़े बुद्धिमान थे। वे मन ही मन सोचने लगे, मेरा जीवन धन्य है, क्योंकि मेरा पुत्र भगवान विष्णु का भक्त होगा। मन में ऐसी ही बात विचारते हुए शिव शर्मा ने किसी अच्छे दिन को श्रेष्ठ ब्राह्मणों के द्वारा शिशु के जात कर्म आदि संस्कार कराए। जब सात वर्ष व्यतीत हो गए और आठवां वर्ष आ गया, तब उन्होंने अपने पुत्र का उपनयन संस्कार किया। इसके बाद बारह वर्षों तक उसे अंगों सहित वेद पढ़ाए। तत्पश्चात शिव शर्मा ने पुत्र का विवाह किया। बुद्धिमान विष्णु शर्मा ने अपनी पत्नी से एक पुत्र उत्पन्न करके अपने विषय वासना रहित मन को तीर्थ यात्रा में लगाया और पिता के पास जाकर उनके दोनों चरणों में प्रणाम किया। तत्पश्चात महाप्राग विष्णु शर्मा इस प्रकार बोले, पिताजी, मुझे आज्ञा दीजिए, मैं सत्संग प्रदान करने वाले तृतीय आश्रम को स्वीकार करके अब श्री विष्णु की आराधना करूंगा। स्त्री, गृह, धन, संतान और सुहृद, ये सभी जल में उठने वाले बुदबुदों की तरह क्षणभंगुर हैं। अतः विद्वान पुरुष इसमें आसक्त नहीं होता।
मैंने वेदों के स्वाध्याय से और संतान उत्पत्ति के द्वारा क्रमशः ऋषि ऋण और पितृ ऋण से उद्धार पा लिया है। अब तीर्थों में रहकर निष्काम भाव से भगवान केशव की आराधना करना चाहता हूँ। गुणमय पदार्थों की आसक्ति का त्याग करके जब तक प्रारब्ध शेष है, किसी उत्तम तीर्थ में रहने का विचार करता हूँ। शिव शर्मा ने कहा, बेटा, मेरे लिए भी अहंकार शून्य होकर चतुर्थ आश्रम में प्रवेश करने का समय आ गया है। अतः मैं भी विषयों को विष की भांति त्याग कर श्री केशव रूपी अमृत का सेवन करूँगा। अब मेरी वृद्धावस्था आ गई है, अतः घर में मेरा मन नहीं लगता। तुम्हारा छोटा भाई सुशर्मा कुटुंब का पालन पोषण करेगा। हम दोनों श्रीहरि के चरण कमलों का चिंतन करते हुए अब यहाँ से चल दें। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, ऐसा निश्चय करके वे दोनों मुमुक्षु पिता पुत्र अंधकार पूर्ण आधी रात के समय घर से चल दिए और घूमते हुए इस परम कल्याण में तीर्थ इंद्रप्रस्थ में आए। यहाँ अपने पूर्व जन्म के किए हुए यज्ञ यूपों को देखकर Vishnu शर्मा को श्रीहरि के समागम का स्मरण हो आया। उन्होंने अपने पिता से कहा, पिताजी, मैं पूर्व जन्म में इंद्र था। मैंने ही भगवान Vishnu को प्रसन्न करने की इच्छा से यहाँ यज्ञ किए थे। यही मेरे ऊपर भक्त वत्सल भगवान केशव प्रसन्न हुए थे। मैंने रत्नों के प्रस्थ दान करके यहाँ ब्राह्मणों और सप्तऋषियों को संतुष्ट किया था। उन्होंने ही मुझे Vishnu भक्ति की प्राप्ति तथा इस जन्म में मोक्ष होने का आशीर्वाद दिया था। इस तीर्थ को सर्वतीर्थमय बनाकर इंद्रप्रस्थ नाम दिया गया था। उन मुनिवरों ने इसी स्थान पर मेरी मृत्यु होने की बात बताई थी। अंत में भगवान के परम धाम की प्राप्ति होने का आश्वासन दिया था। ये सब बातें मुझे इस समय याद आ रही हैं। यह निगम बोधक नामक तीर्थ है, जिसे मेरे गुरु बृहस्पति जी ने स्थापित किया था। सप्ततीर्थ और निगमोदबोध, इन दो तीर्थों के बीच में देवताओं ने इस इंद्रप्रस्थ नामक महान क्षेत्र की स्थापना की है। पिताजी, यह पूर्व से पश्चिम की ओर एक योजन चौड़ा है और यमुना के दक्षिण तट पर चार योजन की लंबाई में फैला हुआ है। महर्षियों ने इंद्रप्रस्थ की इतनी ही सीमा बताई है। नारद जी कहते हैं, राजन, यह बात सुनकर शिव शर्मा के मन में बड़ा संदेह हुआ। उन्होंने अपने सत्यवादी पुरुष Vishnu शर्मा से कहा, बेटा, मैं कैसे समझूं कि तुम पूर्व जन्म में देवताओं के राजा इंद्र थे और तुमने ही यज्ञ करके रत्नों के द्वारा ब्राह्मणों को संतुष्ट किया था। तुम्हारी कही हुई बातें जिस प्रकार मेरी समझ में आ जाएं, वह करो।
पूर्व जन्म में किए हुए कार्यों का ज्ञान इस समय तुम्हें कैसे हो रहा है? Vishnu शर्मा ने कहा, पिताजी, मुझे ऋषियों ने पूर्व जन्म की स्मृति बनी रहने का वरदान दिया था। उन्हीं के मुंह से इस तीर्थ के विषय में ऐसी महिमा सुनी थी। आप यहाँ निगमोद बोध तीर्थ में स्नान कीजिए, इससे आपको भी पूर्व जन्म की स्मृति प्रदान करने वाला दुर्लभ ज्ञान प्राप्त होगा। यह सुनकर विप्रवर शिव शर्मा ने पूर्व जन्म की स्मृति प्राप्त करने के लिए भगवान श्रीहरि, श्री गंगा जी एवं अयोध्या आदि सात पुरियों का स्मरण करके और भगवान गोविंद में चित्त लगाकर निगमोद बोध तीर्थ में बार बार डुबकियां लगाकर स्नान किया। इसके बाद पारण किया। तदनंतर सूर्य को सादर अर्घ्य देकर विविध उपचारों से भगवान विष्णु का पूजन किया। इस तरह नित्यकर्म पूरा करके वे सुखपूर्वक बैठे और अपने सुयोग्य पुत्र Vishnu शर्मा से बोले, Vishnu शर्मन, यहाँ स्नान करने से मुझे भी पहले के जन्म कर्मों का स्मरण हो आया है। महाभाग, मैं उन्हें तुम्हारे सामने कहता हूँ, सुनो। पूर्व जन्म में मैं धनवान वैश्य के कुल में उत्पन्न हुआ था। मेरे पिता का नाम शरभ था। वे कान्यकुब्जपुर में निवास करते थे। वहां व्यापार के द्वारा उन्होंने बहुत धन कमाया, परंतु रात दिन उन्हें यही चिंता घेरे रहती थी कि पुत्र के बिना मेरी संचित की हुई यह सारी धनराशि व्यर्थ ही है। इस प्रकार चिंता में पड़े हुए वैश्य के घर एक दिन परोक्ष विषयों का ज्ञान रखने वाले मुनिवर देवल जी पधारे। उन्हें आया देख मेरे पिता आसन से उठकर खड़े हो गए। उन्होंने पाद्य और अर्घ्य देकर मुनि को प्रणाम किया, उत्तम आसन पर बैठाया और सम्मानपूर्वक कुशल प्रश्न पूछते हुए कहा, मुनिश्रेष्ठ, आपका इस पृथ्वी पर विचरना हम जैसे गृहस्थों को सुख देने के लिए ही होता है। अन्यथा यदि आप कृपा करके स्वतः ना पधारें तो घर की चिंता में डूबे हुए मनुष्य को आप जैसे महात्मा का दर्शन कहाँ हो सकता है, जिनकी बुद्धि भगवान की चरण रज के चिंतन में लगी हुई है, उन्हें कहीं भी कोई भी कामना नहीं हो सकती। तथापि यहाँ आपके पधारने का क्या कारण है, यह शीघ्र बताने की कृपा कीजिए। वैश्य के ऐसा कहने पर देवल मुनि ने उनके मनोभाव को जानने के लिए पूछा, वैश्य प्रवर, तुमने धर्म पूर्वक बहुत धन का संचय किया और उसी से तुम नित्य और नैमित्तिक क्रियाओं का भलीभांति अनुष्ठान करते हो, फिर भी तुम्हारा शरीर सूखा क्यों जा रहा है? यदि कोई गोपनीय बात ना हो तो मुझे अवश्य बताओ।
वैश्य ने कहा, मुनिश्रेष्ठ, आपसे छिपाने योग्य कौन सी बात हो सकती है? आपकी कृपा से मुझे सब प्रकार का सुख है। दुख केवल एक ही बात का है कि बुढ़ापा आ जाने पर भी अब तक मेरे कोई पुत्र नहीं हुआ। आप कृपा करके ऐसा कोई उपाय कीजिए जिससे मैं भी पुत्रवान हो सकूं। आप जैसे महात्माओं के लिए इस पृथ्वी पर कोई भी कार्य असंभव नहीं है। वैश्य श्रेष्ठ शरभ के ये वचन सुनकर परोक्ष ज्ञानी देवल जी ने आंखें बंद कर मन को स्थिर करके क्षण भर ध्यान किया और मेरे पिता को संतान की प्राप्ति होने में जो रुकावट थी उसका कारण जानकर उन्हें पुरानी बातों की याद दिलाते हुए कहा, वैश्य, पहले की बात है। एक दिन तुम्हारी धर्मपत्नी ने अपने मन में जो कामना की थी उसे बतलाता हूं, सुनो। इसने पार्वती जी से प्रार्थना की, शिवप्रिया गौरी देवी, यदि मैं गर्भवती हो जाऊं तो तुम षडरस भोजन से संतुष्ट करूंगी। इस प्रार्थना के बाद उसी महीने तुम्हारी पत्नी के गर्भ रह गया। तब सखियों के अनुरोध से तुम्हारी पतिव्रता पत्नी ने तुम्हारे पास आकर विनयपूर्वक कहा, नाथ, मैं संपूर्ण कामनाओं को देने वाली पार्वती देवी की पूजा करना चाहती हूँ, क्योंकि उन्हीं की कृपा से इस समय मेरा मनोरथ पूर्ण हुआ है। वैश्य प्रवर, अपनी पत्नी के यह शुभ वचन सुनकर तुम बहुत प्रसन्न हुए और तुमने मधु, अन्न, द्राक्षा और गंध आदि सब सामग्रियों को मंगवाकर अपनी पत्नी के हवाले कर दिया। तब तुम्हारी पत्नी ने सखियों को बुलाकर कहा, सहेलियों, पूजन की सारी सामग्री मैंने मंगा ली है। यह सब लेकर तुम लोग मंदिर में जाओ और विधि पूर्वक पूजा करके देवी को संतुष्ट करो। हमारे कुल में गर्भवती स्त्री घर से बाहर नहीं निकलती, इसलिए मैं नहीं चल सकूंगी। तुम ही लोग देवी की पूजा करके आओ। तुम्हारी पत्नी की आज्ञा पाकर सखियां पूजा की सामग्री ले अंबिका के मंदिर में गई। वहां उन्होंने पार्वती जी को प्रणाम और प्रदक्षिणा करके भक्ति पूर्वक कहा, जगदम्बे, तुम्हें नमस्कार है। शिवप्रिय, हमारा कल्याण करो। शरभ नामक वैश्य की पत्नी ललिता को तुम्हारी कृपा से गर्भ प्राप्त हो गया है, अतः उसने तुम्हारी पूजा के लिए यह सब सामग्री हमारे हाथ भेजी है। उसके कुल में गर्भवती स्त्री घर से बाहर नहीं निकलती, इसलिए वह स्वयं नहीं आ सकी। देवी, तुम प्रसन्न होकर इस पूजन को ग्रहण करो। ऐसा कहकर सखियों ने माता पार्वती का चंदन आदि से विधि पूर्वक पूजन किया, परंतु भगवती गौरी की ओर से उन्हें कोई उत्तर नहीं मिला। सखियां घर लौट आईं और तुम्हारी पत्नी से बोली कि इस पूजा से पार्वती जी प्रसन्न नहीं है।
सखियों की बात सुनकर तुम्हारी स्त्री के मन में बड़ी व्याकुलता हुई। वे मन ही मन चिंता करने लगी कि उनके सुंदर मंदिर में पूजा के समय में स्वयं नहीं जा सकी। यही मेरा अपराध है। इसके सिवा दूसरी कोई ऐसी बात नहीं जान पड़ती जो उनकी अप्रसन्नता का कारण हो। जो बात बीत गई उसको तो बदलना असंभव है, किंतु मैं गर्भ से छुटकारा पाने पर स्वयं भगवती की पूजा के लिए उनके मंदिर जाऊंगी। महादेव जी की पत्नी भगवती उमा को नमस्कार है, वे मेरा कल्याण करें। वैश्य ने पूछा, मुने, मेरी पत्नी ने जैसी प्रतिज्ञा की थी उसके अनुसार उसने पार्वती जी का पूजन किया, फिर उनकी अप्रसन्नता का क्या कारण है, यह बताने की कृपा कीजिए। देवल जी ने कहा, वैश्यवर, इसका कारण सुनो। जब तुम्हारी पत्नी की सखियां स्कंद माता पार्वती का पूजन करके लौट आईं, तब विजया ने कौतूहलवश पार्वती जी से पूछा, गिरजे, ललिता की सखियों ने तुम्हारी श्रद्धापूर्वक पूजा की, फिर तुम प्रसन्न क्यों नहीं हो? पार्वती ने कहा, सखी विजया, मैं जानती हूँ वैश्य पत्नी घर से बाहर निकलने में असमर्थ थी, इसलिए उसकी सखियां आई थी, किंतु मेरी जैसी देवियां दूसरे के हाथ की पूजा स्वीकार नहीं करती। उसका पति आ जाता तो भी उसका कल्याण होता। पत्नी जिस व्रत और पूजन को करने में असमर्थ हो, उसे अपने पति से ही करा सकती है, इससे उसकी वह पूजा भंग नहीं होती। अथवा अनन्य भाव से पति से पूछकर किसी श्रेष्ठ ब्राह्मण के द्वारा भी वह पूजा करा सकती है। फिर उसने ना तो स्वयं पूजन किया न पति से करवाया, इसलिए उसका गर्भ निष्फल हो जाएगा। यदि दोनों पति पत्नी श्रद्धापूर्वक यहाँ आकर मेरी पूजा करेंगे तो उन्हें पुत्र की प्राप्ति होगी। वैश्य, तुम्हारे संतान न होने में यही कारण है जो तुम्हें बता दिया। जैसे पूर्व काल में महर्षि वशिष्ठ ने महाराज दिलीप को संतान प्राप्ति के लिए नंदिनी की सेवा बतलाई थी, उसे सुनकर राजा ने नंदिनी को संतुष्ट किया था और राजा की सेवा से प्रसन्न हुए नंदिनी ने उन्हें पुत्र प्रदान किया था। उसी प्रकार तुम भी पत्नी सहित जाकर भगवती पार्वती की आराधना करो, इससे वे तुम्हें अवश्य पुत्र प्रदान करेंगी। अगले अध्याय में हम देवल मुनि का शरभ को राजा दिलीप की कथा सुनाना सुनेंगे। इस अध्याय में हमने इंद्रप्रस्थ को इंद्रप्रस्थ क्यों कहा जाता है यह जाना। क्या आप इसे पहले जानते थे? कमेंट करके अवश्य बताइए।